आज का विचार 107.8 FM हिंगिरी की आवाज आपकी अपनी आवाज 107.8 FM हिंगिरी की आवाज आपकी अपनी आवाज पर आज का विचार धन और एश्वर्य से सुक प्राप्त नहीं होता चलिए एक कहानी के जरिये समझते हैं नासिर को अपने बगीचे में एक बरगत के पेड के पीचे एक क्रिश्टल बॉल बिला जब पेड ने उसे बताया कि वह क्रिश्टल बॉल उसकी हर इक्षा पूरी कर सकता है तो उसने काफी सूचा लेकिन उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उसे क्या चाहिए इसलिए उसने क्रिश्टल बॉल को अपने बैग में रखा और अपनी इक्षा के बारे में सोचने का फैसला किया कई दिन गुजर गए और नासिर ने कुछ भी नहीं मांगा लेकिन उसके एक करीबी दोस्त ने उसे क्रिश्टल बॉल को निहारते हुए देख लिया था उसके दोस्त ने वहाँ बॉल नासिर से चुराया और गाउं के सभी लोगों को दिखा दिया सभी लोगों ने महल और सोना मांगा लेकिन वे एक वस्तु वास्तु से अधिक कुछ नहीं मांग सकते थे अंत में हर कोई नाराज था क्योंकि किसी को भी वो नहीं मिल सकता था जो वे चाहते थे और उन्होंने नासिर से मदद मांगने का फैसला किया नासिर ने चाहा कि सब कुछ वैसाई हो जाए जैसा कि गांवालों के लालच को पूरा होने से पहले हुआ करता था महल और सोना गाया हो गया और गांवाले एक बार फिर खुश और संतुष्ट हो गया तो इसलिए कहते हैं धन और एश्वरे से कभी भी सुख प्राप्त नहीं होता असली सुख हुए ही है जो आपने अपनी मेहनत से कमाया है सुनते रहिए 107.8 FM हिमगिरी की आवाज आपकी अपनी आवाज